हे दोस्तों, वेलकम टू studyias। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, देखिए monsoon जो है वो ख़त्म हो गया है, ओके, Kerala और Karnataka के अंदर, लेकिन बारिश नहीं रुक रही है और काफ़ी इंटेंस rainfall हमें देखने को मिलती है इन दोनों ही जगहों पर। क्या रीज़न है इसके, क्यों यहाँ पे आप कह सकते हैं Kerala और Karnataka के अंदर इतनी ज़्यादा rainfall हो रही है? दोनों ही आप कह सकते हैं जो राज्य हैं इन पे प्रॉब्लम आ रही है। और मैं बता दूं आप लोग को कि इतनी ज़्यादा rainfall है दोस्तों और इतने हमें यहाँ पे heavy rainfall विटनेस हो रही है कि जिसके अंदर काफ़ी सारे रोड्स आप कह सकते हैं वो डूब चुके हैं, इतना बड़ा डिस्ट्रक्शन हो चुका है दोस्तों, बहुत सारे आप कह सकते हैं नुकसान हो रहा है। तो डे बाय डे जो कंडीशन है वो ख़राब होती जा रही है। आखिर what are the reason behind all this, हम लोग आज की वीडियो में आज डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और इन डिटेल पढ़ते हैं कि आखिर क्यों ऐसा हो रहा है कि monsoon खत्म होने के बाद भी बारिश नहीं रुक रही है Kerala और Karnataka के अंदर। लेकिन दोस्तों मैं उससे पहले स्टार्ट करूं, आपको बता दूंगा कि unacademy की परफॉर्मेंस पिछले दो सालों से हमें काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलती है। जो टॉपर्स हैं दोस्तों ये हमें unacademy से बिलोंग होते हुए दिखाई देते हैं। काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ हैं जिनका आप लोग भी फायदा उठा सकते हैं अगर आप लोग एनरोल करते हैं। और एनरोल करते वक्त अगर आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम हो रही है फाइनेंशियली तो आप लोग जीरो परसेंट ई एम आई की बेनिफिट लेके जो आपकी दिक्कत है उसे दूर करेंगे और आप लोग को बहुत बेनिफिट होगा डायरेक्टली। अब देखिए दोस्तों, तीन महीने Southwest monsoon के हो गए हैं, खत्म हुए, लेकिन Kerala के अंदर दोस्तों जो seasonal rainfall है वो normal मार्क से ज़्यादा जा रही है। अगर हम लोग इसकी contrast में बात करें तो Bengaluru और साउथ जो Karnataka डिस्ट्रिक्ट हैं उन्होंने इस टाइम पे जून के बाद से यहाँ पे wet season महसूस किया। पर दोस्तों इतना ज़्यादा वेरिएशन आने के बाद भी दिक्कतें आई, लेकिन Kerala और Karnataka में दोस्तों अब भी लैंडस्लाइड और यहाँ पे रोड्स का डूबना ये सब हमें देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों जो आपका Bengaluru और मैसूर वाला हाईवे है दोस्तों वो तक submerged हो चुका है पानी के अंदर। इतनी सारी प्रॉब्लम जो है वो हमें इस टाइम पे देखने को मिलती है, कहाँ पे, Kerala और Karnataka में। आखिर क्यों इतनी सारी जो रेन है ये इस टाइम पे हो रही है? देखिए southern जो Karnataka हो गया और कुछ पार्ट जो हो गए Kerala के, जो कि आप कह सकते हैं टेरिटोरियल रेन की वजह से आप कह सकते हैं दिक्कतें आ रहे हैं उनके अंदर, ओके। और लास्ट वीकेंड से दोस्तों ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। कॉन्टिन्यूअस यहाँ पे rainfall हो रही है, एक्टिविटी रिपोर्ट करी गई है, जैसे कि एर्नाकुलम हो गया, Bengaluru, काफ़ी सारी डिस्ट्रिक्ट्स हैं दोस्तों जो कि नॉर्थ Kerala के टाइम पे वहाँ पे रोड्स वगैरह डूब गई हैं और जो लो एरियाज हैं दोस्तों उन तक में पानी भर चुका है जगहों पर। फ्लड जैसी सिचुएशन हमें देखने को मिलती है। कॉलेज स्कूल्स वगैरह बंद कर दिए गए हैं काफ़ी सारे एरियाज़ में जहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रही है। कुछ दोस्तों स्टेशन हैं, जैसे कि आपका यहाँ पे बता दूं कि जो आ, पलक्कड़ हो गया, कसरगुड हो गया, एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट वाला, उन्हें यहाँ पे आप कह सकते हैं मॉडरेट rainfall की अमाउंटिंग को बताया गया है कि वो टेन एम एम से ज़्यादा की हैं, ओके। और ट्वेंटी फोर आवर्स दोस्तों बंद भी नहीं हुए दो ये सब। लास्ट वीक दोस्तों मैं बता दूं Kerala के अंदर seasonal rainfall हुई थी जो कि हमें लगभग यहाँ पे आप कह सकते हैं पंद्रह परसेंट आप कह सकते हैं ज़्यादा रही थी नॉर्मल से। लेकिन दोस्तों वेनसडे को जो ये मार्क है ये नॉर्मल तक पहुंच गया, ओके।
और रिसेंटली दोस्तों इसी, अ, कुछ सालों में जो Karnataka है वहाँ पे काफ़ी सारी जो rainfall है ये हमें देखने को मिलती है, कॉन्टीन्यूअस rainfall, जिसकी वजह से डिस्ट्रक्शन होता है। इस साल Karnataka ने यहाँ पे रिकॉर्ड करा 894.7 mm का, जो कि 33% ज़्यादा rainfall है नॉर्मल से अगर हम बात करें तब। ओके, तो इतनी सारी जो प्रॉब्लम है ये हमें वहाँ पे देखने को मिलती है। ट्यूसडे को दोस्तों Bengaluru ने यहाँ पे रिकॉर्ड करा 93.7% का 24 घंटे के अंदर अंदर, और ये सेकेंड वेटेस्ट अगस्त डे था जो कि हमें पूरे डिकेड का देखने को मिलता है। तो इतनी सारी, इतना आप कह सकते हैं बढ़ गया, मतलब बारिश वहाँ पे इतनी सारी प्रॉब्लम आ गई कि हमें सब मतलब पूरे 10 वर्षों में ये दूसरी बार इतनी सारी ज़्यादा जो बारिश है वो हमें देखने को मिलती है। काफ़ी सारी डिस्ट्रिक्ट हैं दोस्तों Karnataka के अंदर जहाँ पे ज़्यादा rainfall हुई है और 296 मीटर तक एम एम तक हमें यहाँ देखने को मिलती है। ओके, एक और बात दोस्तों, 13 यहाँ पे आप कह सकते हैं ऐसे रीजन हैं जिन्होंने सिग्निफिकेंट rainfall में सरप्लस आप कह सकते हैं देखने को मिला है। ओके, काफ़ी सारे हो गए, जैसे कि आपका यहाँ पे हो गया आ, तुमकुरु हो गया, कोलर, ओके, चित्रादुर्गा, Bengaluru अर्बन, ये सब जगह हैं जहाँ पे और भी हैं जिन पे हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिली है बेसिकली। ओके, आप लोग ये नाम पढ़ सकते हैं यहाँ पे, इन सभी के नाम लिखे हुए हैं और विद कि कितनी rainfall वहाँ पे हुई है। लेकिन क्या रीज़न है, अब मेन टॉपिक बात करते हैं कि किस वजह से इतनी ज़्यादा जो rainfall है ये हो रही है। और rainfall तो हो ही रही है, पर उसके साथ साथ यहाँ पे सरप्लस मतलब कि जो नॉर्मल है उससे ज़्यादा rainfall हमें देखने को मिलती है। देखिए दोस्तों, साइनोपिटिक सिस्टम है जहाँ पे लो प्रेशर सिस्टम आता है, monsoon डिप्रेशन आया है over the country, Kerala, Karnataka, Tamil Nadu, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Jammu and Kashmir और हिमाचल प्रदेश के अंदर, जहाँ पे हमें इस पूरे वीक के अंदर एक काफ़ी आप कह सकते हैं मात्रा में जो rainfall है ये नोटिस करी गई है। एट प्रेजेंट दोस्तों जो monsoon है करंटली वो काफ़ी वीक है एज अ monsoon और वो अपने ब्रेक फेज के अंदर है। पर अगर हम लोग आईएमडी की बात माने तो monsoon दोस्तों काफ़ी विगरस रह सकता है Kerala के अंदर और एक्टिविटी कर सकता है ओवर Karnataka वेनसडे में। जो पोजीशन है दोस्तों monsoon की वो काफ़ी टफ है और यहाँ पे मेजर जो कंट्रीब्यूट फैक्टर रहा है rainfall का वो इसलिए है क्योंकि यही दोनों स्टेट्स हैं जहाँ पे ज़्यादा rainfall हमें देखने को मिली। एक बार जैसे ही दोस्तों monsoon सिस्टम जो है वो स्टेब्लिश हो जाता है कंट्री के ऊपर बाय मिड जुलाई, तो monsoon दोस्तों काफ़ी आप कह सकते हैं, आप कह सकते हैं ऑक्सीलेट करता है बाय 5 डिग्री, मतलब कि जो टेम्परेचर रहता है उस हिसाब से चलता रहता है बेसिकली। और इसके साथ साथ दोस्तों जो ऑक्सीलेशन है वो मोर देन ऑब्जर्व तब देखा जाता है जुलाई और अगस्त के महीने में। पीक होता है दोस्तों इस टाइम पे पूरे भारत देश में, इस टाइम पे monsoon सबसे ज़्यादा पीक में रहता है आपका जुलाई आप कह सकते हैं और अगस्त के महीने में। पर अभी मैं बता दूं आप लोग को कि जो सेंट्रल और साउदर्न एरियाज है पेनिनसुला इंडिया के, उन्हें बेनिफिट होता है कुछ इंस्टेंस का, और वहाँ पे हमें नॉर्मल पोजीशन पे देखने को मिलती है ये सब चीज़ें। वहीं बात करें अगर हम लोग फुट हिल्स पे, हिमालयंस वगैरह की जगह पे, वहाँ पे ब्रेक monsoon की कंडीशन डिक्लेयर कर दी गई है और अपने ब्रेक फेज में दोस्तों rainfall काफ़ी ज़्यादा कन्फाइंड हुई थी साउथ पेनिनसुला के अंदर, ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट और नॉर्थ इंडिया के अंदर जो ऑनगोइंग स्पेल है वो हमें देखने को मिलता है। monsoon सीजन जो है दोस्तों वो कंप्राइज होता है वेट और ड्राई पीरियड्स में, जब अपना एक्टिव और ब्रेक फेज रहता है उस हिसाब से ही।
इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे काफ़ी साइक्लोनिक सर्कुलेशन हमें देखने को मिलता है साउथ तमिलनाडु के अंदर, जिसकी वजह से साउदर्न मध्य प्रदेश जो है उस पर भी दिक्कतें आ रही हैं। अब फोरकास्ट क्या कहता है, बेसिकली क्या हमें जो चीज़ें हैं वो समझ में आती हैं। जो हमारी लेटेस्ट सैटेलाइट इमेजेस आई हैं दोस्तों, वहाँ से ये पता है, पता लगाया गया है कि जो क्लाउड कवर है वो Kerala, तमिलनाडु, Karnataka, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और जो गैंगेटिक वेस्ट वाला भी जगह है और बिहार वाली जगह है वहाँ पे हमें क्लाउड्स देखने को मिले हैं। आईएमडी ने दोस्तों यहाँ पे इशू करा है ऑरेंज अलर्ट फॉर Kerala और तमिलनाडु के अंदर, और येलो अलर्ट आप कह सकते हैं दिया गया सितंबर 4 तक। हैवी से लेके वेरी हैवी तक जो हमें rainfall है यहाँ देखने को मिलती है Kerala, महे, तमिलनाडु, आपका कराईकला हो गया, पुडुचेरी, मध्य प्रदेश, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, गोवा और कोस्टल इन्हीं रीजन में मतलब आप मान सकते हैं। और इसी टाइम पे मैं बताऊँ कि स्क्वाली विंड्स हमें देखने को मिलती है ओवर दी Kerala कोस्ट पे पिछले कुछ दिनों से। ये सब बातें जो हैं वो पता लगती हैं। मंडे को दोस्तों बता दूं कि 5 सितंबर तक बताया गया है कि जो heavy rainfall है वो हो सकती है और इन्हें एसोसिएट किया गया था विद अ येलो अलर्ट, उन्हें बोला गया है। साथ ही दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर, गिलगिट, बलूचिस्तान, लद्दाख, मुजफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इन जगहों पे यहाँ पे येलो अलर्ट बताया गया है बेसिकली। तो ये सब फोरकास्ट हमें पता लगता है इस बार का, जो भी monsoon के खत्म होते होते हमें देखने को मिल रहा है। तो ये सारी दोस्तों न्यूज़ है कि आखिर क्यों, किस वजह से आप कह सकते हैं monsoon जो है उसके खत्म होने के बाद भी आप मान सकते हैं कि Kerala में जो इंटेंस rainfall है वो हमें देखने को मिली है। ओके, मैं आपको बता दूं बेसिकली कि आखिर जो रीजंस रहे हैं वो इसी वजह से रहे क्योंकि यहाँ पे जो लो प्रेशर सिस्टम है monsoon का वो डिप्रेशन पे आ रहा है, आप कह सकते हैं कंट्री पे, उसी वजह से जो heavy rainfall है ये हमें देखने को मिलती है। तो दोस्तों आप लोग को समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे टॉपिक के साथ। Till then take care and have a nice day.